Hello students, welcome back to our YouTube channel R N study success point. Hello बच्चों, एक बार फिर से हमारे YouTube channel R N study success point पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज का वीडियो में जो हम लोग क्लास नाइन्थ का मैथ का वर्कशीट नंबर सिक्स पढ़ने वाले हैं। आज का डेट जो है sixteen seven two thousand twenty one, इसका वर्कशीट है और हम लोग जो है worksheet 6 का जो है क्वेश्चन का सॉल्यूशन जानेंगे। तो जैसा कि पता है आपका जो वर्कशीट है अभी वो फैक्टराइजेशन से आ रहा है, अलजेब्रा से आ रहा है, जिसमें आज फैक्टराइजेशन के बारे में पढ़ना है। तो आज हम लोग फैक्टराइजेशन के बारे में पढ़ेंगे। कॉमन लेते, कॉमन कैसे लेंगे, दो टर्म में पेयर बना के कैसे फैक्टराइज करेंगे, या मिडिल टर्म को स्प्लिट करके किस तरह से करेंगे। तो जो सीधा देखो, हम आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए सीधा जो आपकी वर्कशीट का क्वेश्चन है सीधा हम वो कराते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है eight x y cube minus six x square y square, ठीक है, इसे सॉल्व करना है। सेकंड क्वेश्चन है two a b square plus a square minus two a square b minus b square. इसी तरह से थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन में है फैक्टराइज करना x square plus eight x plus twelve, x square plus ten x plus sixteen, ठीक है। तो पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन है उसे जानने का कोशिश करेंगे। तो जो देखो यहाँ पे क्या है, eight x y cube minus six x square y square, ठीक है। तो ये दोनों देखो, पहले हम देखेंगे एट और सिक्स ये दोनों किसके टेबल में आता है, ये दोनों का कॉमन फैक्टर क्या है, टू के टेबल में आता है। दोनों हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वो भी देखते हैं तो टू के टेबल में आता है, तो हम टू कॉमन ले लेंगे। फिर अब देखो इसमें क्या होता है, एक्स यहाँ पे है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, तो हमेशा जो डिग्री कम हो ना वो कॉमन लो। जैसे यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, तो एक्स दो बार है, ठीक है। तो दोनों में एक्स तो कॉमन आ रहा है ना, तो इसलिए हम कॉमन क्या लेंगे, एक्स टू लिए, एक्स लिए। इसी तरह से बच्चों, इसी तरह से देखो यहाँ पे वाई क्यूब है, यहाँ पे वाई स्क्वायर है। वाई क्यूब का मतलब क्या हुआ, तीन बार, थ्री टाइम्स वाई, ठीक है। और स्क्वायर का मतलब क्या हुआ, दो बार वाई। तो कॉमन कितने बार वाई आ रहा है, दो बार तो आएगा ही, तो इसीलिए जो स्मॉलेस्ट डिग्री होता है ना वो कॉमन लेते हैं, ठीक है। तो two x square y square. अब ये दोनों कितने के टेबल में आ रहा था, टू के टेबल में एट कितने पे आता है, फोर पे। टू के टेबल में सिक्स कितने पे आता था, तो यहाँ पे थ्री पे, तो यहाँ लिखेंगे। अभी और देखो बता रहे पहले टू के टेबल में एट फोर पे आता है, तो यहाँ पे फोर लिखे। और यहाँ पे क्या था, एक्स वाई क्यू। तो देखो हम कॉमन क्या लिए थे, वाई, जैसे एक्स तो कॉमन लिए, तो एक ही एक्स था तो, तो ले ही लिए, नहीं कुछ बचा तो यहाँ पे ये लिखेंगे। यहाँ पे वाई क्यूब है, वाई क्यूब मतलब कितने बार वाई है, थ्री बार वाई है। इसमें हम दो कॉमन ले लिए थे ना, तब कितना बचा था, एक वाई, तो इसे अंदर लिखेंगे, ठीक है, इस तरीके से। यहाँ पे क्या था, थ्री टू जा टू थ्री जा सिक्स, तो थ्री और एक्स स्क्वायर है, तो इसे दो एक्स है तो एक एक्स तो कॉमन ले लिए तो एक एक्स बच गया। वाई स्क्वायर है तो वाई स्क्वायर तो पूरा हम लोग कॉमन ही ले लिए तो वाई कुछ नहीं बचेगा। डैट मीन्स आंसर आ गया two x y square bracket में four y minus three x. Okay students, clear और नॉट? कमेंट करके जरूर बताना आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। ओके नाउ अब हम लोग क्वेश्चन नंबर टू जो फर्स्ट का टू है वो करेंगे। फर्स्ट का टू में था two a b square plus a square minus two a square b minus b square. ठीक है बच्चों, तो हम यहाँ पे देखो पहले एक प्रॉपर पेयर बनाएंगे। ये दोनों का जैसे ये दोनों में कॉमन लेते, ये दोनों में कॉमन लेते तो एक प्रॉपर कॉमन जो है नहीं आता, तो हमारा आंसर जो था वो क्या हो जाता, गलत हो जाता। इसलिए पहले हम क्या किए, पहले हम क्या किए स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम क्या किए हैं, ये दोनों को पेयर बनाए हैं और ये दोनों का पेयर बनाए, तो मतलब इसे अरेंज करके लिखेंगे। ये दोनों को, ये दोनों को पहले एक साथ लिखेंगे और ये दोनों को एक साथ लिखेंगे। तो यही लिखे टू ए बी स्क्वायर पहले इसे लिखे, फिर इसे लिखेंगे टू ए स्क्वायर बी, फिर क्या था प्लस में है ये, ये प्लस का ए स्क्वायर और माइनस का बी स्क्वायर। यहाँ तक आ रहा है फर्स्ट स्टेप समझ में। अब यहाँ से हम लोग वही कॉमन लेंगे। तो यहाँ पे देखो टू टू दोनों में है, ये टू है, जेड मत समझना, ठीक है। तो ये टू है तो यहाँ पे टू कॉमन लिए, यहाँ पे ए, यहाँ पे ए स्क्वायर मतलब स्मॉलेस्ट डिग्री, तो ए कॉमन लेंगे, यहाँ पे बी स्क्वायर, यहाँ पे बी, तो बी कॉमन लेंगे। यहाँ पे अब टू ए बी कॉमन लिए तो सिर्फ बी बच गया, ठीक है। यहाँ पे two a square b common लिए तो यहाँ पे ए बच गया, और इसे a square minus b square जैसे था वैसे ही लिख देंगे। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ तक आई होप समझ में आ रहा होगा आपको। यहाँ पे आप जैसे वैसे भी लिखेंगे। यहाँ पे हम लोग फॉर्मूला लगाए a square minus b square. I hope कि देखो सबको प्रीवियस वर्कशीट में याद होगा, a square minus b square का फॉर्मूला आपको हम बताए थे क्या, a plus b a minus b. Okay students, तो a plus b a minus b. अब देखो ये पूरा एक है और ये पूरा एक टर्म था, तो ये दोनों में हम कुछ कॉमन लेंगे, तभी कुछ कॉमन नहीं आ रहा था। लेकिन हाँ, अगर जब हम यहाँ पे माइनस कॉमन ले लेते हैं तो ये भी इसके जैसा बन जाएगा। तो माइनस कॉमन लिए, तब माइनस देखो कॉमन लेंगे तो ये उल्टा हो जाएगा। जैसे पहले प्लस का बी था तो ये माइनस का बी होगा, पहले प्लस का ए था माइनस का ए था प्लस का ए हो गया, तो इसी को हम उल्टा करके लिख दिए, इसके आगे कोई साइन नहीं मतलब प्लस का है तो ए माइनस बी, ठीक है। माइनस कॉमन लेंगे तो ये उल्टा हो जाएगा, जो बी माइनस ए था ना वो ए माइनस बी हो गया। इसको एज एडजेक्टिव जैसे था वैसे उतार दिए। अब यहाँ से आप लोग देखोगे, अब यहाँ से आप लोग देखोगे कि ए माइनस बी इसमें भी आ रहा है, ए माइनस बी इसमें भी आ रहा है, यहाँ पे ब्रैकेट लगा लेना आप लोग। तो ए माइनस बी को हम क्या कर लिए, कॉमन ले लिए, फिर ये लार्ज ब्रैकेट रखेंगे क्योंकि छोटा ब्रैकेट भी रखेंगे। तो यहाँ से तो बच गया माइनस टू ए बी, फिर प्लस का साइन, तो प्लस का साइन यहाँ भी उतारेंगे, यहाँ से बच गया ए प्लस बी, तो ये भी उतार दिए, ठीक है। आ रहा समझ में।
अब थोड़ा स्मॉल ब्रैकेट को दोबारा से खोल देते हैं। तो यहाँ से तो ए माइनस बी था, यहाँ से स्मॉल माइनस टू ए है, प्लस का साइन है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ए प्लस बी हो गया। आप लोग को आंसर चेक करने का तरीका बताते हैं हम, देखो कि सही है या नहीं। ये ए को पूरे से मल्टीप्लाई करना, फिर ये बी को पूरे से करना, सोल्व करना, तो जो क्वेश्चन में आंसर दिया हुआ है, जो क्वेश्चन में क्वेश्चन है वो ये आना चाहिए, तब तो सही है, नहीं आ रहा है तो ये गलत होगा। ठीक है, आपको हम कैलकुलेशन चेक करने का तरीका भी बता दिए। थर्ड क्वेश्चन देखो क्या होता है स्टूडेंट्स, मिडिल टर्म को स्प्लिट करना है। स्प्लिट करना क्या होता है कि देखो सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, ये दोनों को आप मल्टीप्लाई करो, एक्स स्क्वायर को ट्वेल्व को, और कहीं कोने में लिख दो ट्वेल्व एक्स स्क्वायर। ये हमें क्वेश्चन में नहीं है, कहीं कोने में लिखना है, लिख दिए। अब हमें दो ऐसा नंबर ढूंढना होता है, दो ऐसा नंबर ढूंढना होता है जिसे प्लस माइनस करके तो ये मिडिल टर्म आना चाहिए, प्लस माइनस करके मिडिल टर्म आना चाहिए, और वही दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करके ये आना चाहिए जो हम कहीं कोने यहाँ पे लिखे थे ट्वेल्व एक्स स्क्वायर। तो आपको नहीं समझ में आएगा तो आप लोग इस तरह से पहले ट्वेल्व का एलसीएम निकाल लेना, टू से गया सिक्स पे, फिर टू से गया थ्री पे, फिर थ्री से गया वन पे, और इस तरह से किसी का पेयर ढूंढ बना के देखना। हम पेयर बनाए थ्री टू जा सिक्स और टू, तो सिक्स और टू को प्लस कर रहे हैं तो एट आ रहा है, और सिक्स और टू को मल्टीप्लाई करने पे ट्वेल्व एक्स स्क्वायर भी आ रहा है, मतलब सिक्स एक्स और टू एक्स लेंगे तब ट्वेल्व एक्स स्क्वायर आ रहा है। आ रहा समझ में कैसे मिडिल टर्म को स्प्लिट करते हैं? तो यहाँ पे हम और देखो आगे और पीछे नंबर को बिल्कुल भी छेड़छाड़ कभी भी नहीं करना है। जैसे ये था सबसे पहले उसी को उतार देना, जैसे पीछे उसको भी वैसे उतार देंगे। ओनली हम मिडिल टर्म के साथ जो भी करेंगे करेंगे। आगे पीछे वाले को आप जहाँ छेड़ोगे ये नाराज़ हो जाएगा, आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। ठीक है, तो x square a plus twelve को ऐसे उतार देंगे। यहाँ पे हम बीच में से स्प्लिट करके क्या लिख दिए, six x plus two x, क्योंकि six x plus two x eight x आता है, सिक्स को टू से मल्टीप्लाई करते ट्वेल्व एक्स स्क्वायर भी आ रहा है। अब यहाँ से क्या होगा बच्चों, यहाँ से कॉमन लेंगे, यहाँ से वही हम लोग क्या करेंगे, फिर से कॉमन लेंगे, ये दोनों में कॉमन लेंगे, तो दोनों में कॉमन क्या आ रहा है स्टूडेंट्स, एक्स, तो यहाँ पे एक्स कॉमन लिए, तो यहाँ पे दो एक्स था तो एक्स प्लस सिक्स बच गया। यहाँ पे ये दोनों में क्या कॉमन आ रहा है, टू, तो टू कॉमन लेंगे तो अंदर तो देखो टू ले ही लिए तो एक्स, और टू के टेबल में ट्वेल्व कितने पे आता है, सिक्स पे, तो ये सिक्स है। ठीक है, सिक्स हो गया ये। आ रहा स्टूडेंट समझ में यहाँ तक। अब क्या होता है, यहाँ से हमें देखना होता है कि फिर से ये दोनों, ये दोनों सेम, देखो आपका आंसर यहीं से चेक करने का तरीका, अगर जो ये दोनों सेम आ रहा है तब तक का आंसर सही है, अदरवाइज गलत होगा। तो ये दोनों सेम था तो ये एक्स प्लस सिक्स को पहले हम यहाँ लिखेंगे ब्रैकेट में, बाकी जो भी बच गया एक्स यहाँ पे, यहाँ पे प्लस टू, तो इसे ब्रैकेट में लिख देंगे x plus six x plus two. Okay, I hope कि देखो आपको समझ में आ रहा होगा। कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर बताना कि आपकी जो वीडियो हम बना रहे हैं कितना यूजफुल है और आप लोग कितना चीज़ों को समझ पा रहे हैं। ठीक है, ताकि हमें भी मोटिवेट मिलेगा, हमारा जो मेहनत है वो बच्चों तक कितना पहुंच पा रहा है, कितना बच्चों इसका बेनिफिट उठा लें, हमें भी अच्छा लगता है। ठीक है, नाउ फोर्थ क्वेश्चन, फोर्थ में भी सेम है, x square plus ten x plus sixteen. पहले क्या बताए थे, आगे पीछे नंबर को बिल्कुल नहीं छेड़ना, इसे एक्स स्क्वायर उतार दिए, यहाँ पे ऐसे प्लस सिक्सटीन उतार दिए, ये दोनों को मल्टीप्लाई किए थे, कहीं कोने में लिख दिए थे सिक्सटीन एक्स स्क्वायर। अब हमें क्या था, दो ऐसा नंबर ढूंढना है जिसे मल्टीप्लाई करके तो सिक्सटीन एक्स स्क्वायर आना चाहिए, प्लस माइनस करके टेन आना चाहिए, टेन एक्स। तो हम यहाँ से देखें इसका एलसीएम आप लोग वैसे निकालोगे तो एट और एट एक्स और टू एक्स का पेयर बना, एट एक्स और टू एक्स कितना आ गया बच्चों, टेन एक्स। एट एक्स को टू एक्स से मल्टीप्लाई करो सिक्सटीन एक्स आ गया, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको समझ में आएगा मिडिल टर्म को स्प्लिट कैसे करते हैं। यहाँ से बात वही आ गया कि ये दोनों में हम क्या करेंगे, कॉमन लेंगे, x square plus eight x में। तो ये दोनों में कॉमन लिए तो दोनों में कॉमन क्या था, एक्स, तो यहाँ पे आ गया एक्स प्लस एट। ये दोनों में कॉमन क्या था बच्चों, टू, तो टू कॉमन लिए तो यहाँ भी बच गया एक्स प्लस एट। फिर हम बताए थे ये दोनों सेम आ रहा है तो आपका आंसर सही है, तो ये दोनों को एक बार लिख दो एक्स प्लस एट, बाकी बच गया एक्स प्लस टू, तो इसे एक ब्रैकेट में लिख दो, यही हमारा आंसर हो गया। यही मिडिल टर्म को स्प्लिट करके करना होता है हमें। ओके स्टूडेंट्स, तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपको बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ में आया होगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू का। क्वेश्चन नंबर टू है x square minus nine upon six x plus eighteen, फिर x square plus three x plus two upon x plus two, ठीक है। देखो थोड़ा वीडियो लेंथी हो रहा है, उसके लिए आप घबराना नहीं, क्योंकि हम चीज़ों को बिल्कुल आसानी से आराम आराम से समझा रहे हैं ताकि आपको कोई परेशानी नहीं हो, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखो यहाँ पे था हमें simplify x square minus nine फिर upon six x plus eighteen. तो हम इसे देखो एक्स को तो एक्स का स्क्वायर लिखेंगे, नाइन को हम क्या लिख सकते हैं, थ्री का स्क्वायर, क्या लिख सकते हैं, थ्री का स्क्वायर, तो वही लिखे हैं x square x square minus three square, ठीक है बच्चों। नीचे ये दोनों में हम कॉमन ले लिए, दोनों देखो सिक्स कॉमन दोनों में आ रहा था, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, तो सिक्स लेंगे तो अंदर क्या बचेगा, एक्स प्लस थ्री, ठीक है। अब ऊपर देखो फॉर्मूला बन लग रहा a square minus b square का, ऊपर फॉर्मूला लग रहा है बच्चों x a square minus b square, मतलब a plus b a minus b, तो a plus b a minus b यानी कि क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, एक्स प्लस थ्री और x minus three. X plus three से एक्स प्लस थ्री कट गया क्योंकि डिवाइड में है ना, अब तो मल्टीप्लाई में कट गया, तो यहाँ से क्या बच गया, x minus three upon six, क्या बच गया बच्चों, x minus three upon six. This is your answer. यही आपका क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं ये भी आपको बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ में आया होगा, कहीं पे कोई परेशानी नहीं हो रहा होगा। कुछ परेशानी होता भी है तो हमें बताना, वैसे हम इतना आसान से करा रहे तो परेशानी होने की कोई सवाल ही नहीं है। सेकंड क्वेश्चन था x square plus three x plus two upon x plus two, ठीक है। देखो यहाँ पे दो चीज, पहले हम ऊपर वालों को क्या करेंगे, वही मिडिल टर्म स्प्लिट करके करेंगे। तो पहले हम क्या बताए थे, आगे पीछे नंबर को कभी छेड़छाड़ नहीं करना, जैसे है वैसे लिख देंगे। तो एक्स स्क्वायर प्लस टू, अब हमें ऐसा नंबर ढूंढ, देखो दोनों को मल्टीप्लाई किया तो क्या आना चाहिए इस बार, टू एक्स स्क्वायर। क्या आना चाहिए था बच्चों इस बार, क्या इसको इससे किए तो टू एक्स स्क्वायर। तो दो ऐसा नंबर ढूंढो जिसे मल्टीप्लाई करके क्या आना चाहिए, टू एक्स स्क्वायर और प्लस माइनस करके थ्री एक्स आना चाहिए। ठीक है बच्चों, तो हम देखो देखे थे, और टू का फैक्टर क्या होता है, टू और वन, मतलब हम टू और वन ही लेंगे, तो that means two x plus x. अब प्लस एक्स क्यों लिखे, क्योंकि देखो एक्स मतलब होता है सिर्फ एक्स लिखे तो कितने बार है, एक बार है, मतलब एक्स कितने बार है, एक बार। एक्स यहाँ पे वन जो है ना मिस्टर इंडिया होता है, छुपा होता है, एक्स मतलब वन एक्स है। ठीक है, मिस्टर इंडिया आपको पता ही होगा ना, मूवी देखे होंगे, हाँ। ठीक है, तो यहाँ पे x square plus two x plus x plus two ये हो गया। अब यहाँ से नीचे तो एक्स प्लस टू था, नीचे एक्स प्लस टू जैसे यहाँ उतार दिए, ये दोनों में फिर से कॉमन लेंगे तो एक्स कॉमन लिए तो यहाँ पे एक्स प्लस टू बचा। अब ये दोनों में कोई कॉमन नहीं है, तो देखो जिसका कोई सहारा नहीं होता ना उसको वन जो है वो सहारा देता है, मतलब जिसका कोई सहारा नहीं है वन बोलते हैं ना, जिसका कोई सहारा नहीं है भगवान सहारा है, वैसे तो यहाँ पे हम वन कॉमन लेंगे क्योंकि वन जो है हर एक नंबर का फैक्टर होता है, वन जो है हर एक नंबर का फैक्टर होता है। तो यहाँ पे वन कॉमन लिए तो यहाँ पे क्या आएगा, x plus two, x plus two. ठीक है, फिर ये दोनों देखो सेम आ गया, तो यहाँ पे हम लिख देंगे एक्स प्लस टू, यहाँ पे देखो लिख दिए एक्स प्लस टू, फिर ब्रैकेट में x plus one, x plus two से एक्स प्लस टू कट गया, तो यहाँ पे क्या बचा, x equal to x plus one बच गया। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं आपको वर्कशीट करने में काफ़ी ये वीडियो मददगार रहेगा और आप लोग चीज़ों को बिल्कुल हंसते खेलते आराम से समझेंगे। ठीक है, तो फिर मिलते हैं अगली क्लास में, जब तक आप लोग घर पे सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।